नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। पेंशन से संबंधित एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी पेंशन धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। पेंशनर्स के लिए यह एक ज़रूरी सूचना है। यदि आप भी पेंशन धारक हैं, सरकार से दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा में से किसी भी एक पेंशन का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आपकी भी पेंशन बनी हुई है, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको सरकार द्वारा बनाए गए पेंशन से संबंधित पाँच नियमों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देख रहे हैं, सभी पेंशनर्स पाँच नियम का करे पालन, तभी भेजी जाएगी पेंशन। लाखों ऐसे पेंशन धारक हैं जिनकी पेंशन तो बन गई है, लेकिन बैंक खाते में पेंशन राशि को ट्रांसफ़र नहीं किया जा रहा है। किसी की पेंशन छः महीने से, किसी की पेंशन सात महीने या आठ महीने या नौ महीने, यहाँ तक कि एक वर्ष से अधिक का समय हो चुका है, लेकिन फिर भी बैंक खाते में पेंशन राशि नहीं पहुँच पा रही है। यदि आप एक पेंशन धारक हैं, आपकी पेंशन रुक रही है या आपको लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ गलतियाँ हो रही हैं जिस वजह से हमारी पेंशन बैंक खाते में नहीं पहुँच रही है, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसी वीडियो के माध्यम से यदि आपकी पेंशन रुक रही है, जैसे आप ये पाँच कार्य कर लेते हैं तो आपके बैंक खाते में दोबारा से आपकी पेंशन आना शुरू हो जाएगी और जो आपकी रुकी पेंशन है वह भी आपको मिलना शुरू हो जाएगी। सभी इन्फॉर्मेशन आपको step by step detail wise में इस वीडियो के माध्यम से मिलने जा रही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप किसी भी राज्य के पेंशन धारक हो सकते हैं। हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, किसी भी राज्य के। आज की यह जानकारी सभी राज्य के पेंशन धारकों के लिए है। देखिए दोस्तों, कुछ पेंशन स्कीम ऐसी हैं जो कि सेंट्रल, जी हाँ, सेंट्रल गवर्नमेंट चला रही है और कुछ पेंशन स्कीम ऐसी है जो कि स्टेट गवर्नमेंट चला रही है, यानी कि राज्य सरकार की तरफ से लाभार्थियों को पेंशन दी जाती है। अब जैसे आपने देखा होगा Indira Gandhi national old age pension scheme, Indira Gandhi national disability pension scheme, Indira Gandhi national और डिसेबिलिटी या आप कह सकते हैं widow pension स्कीम। अब इसमें ये तो ओल्ड एज पेंशन धारकों के लिए है, जो विकलांग है कुष्ठ अवस्था, ये उन पेंशन धारकों के लिए है। अब एक Indira Gandhi national widow pension scheme है, ये विधवा महिला, तलाकशुदा महिला लाभार्थियों के लिए है। अब जैसे आपने नाम से समझ लिया होगा, यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की वर्तमान समय में केंद्र सरकार की देखरेख में ये पेंशन योजना चलाई जा रही है और ये योजना पूरे भारत में सभी राज्य में माननीय है, लगभग सभी राज्य में पेंशन स्कीम चलाई जा रही है। अब जैसे कि मध्य प्रदेश है, आपका बिहार है और भी अन्य राज्य हैं जिनमें ये केंद्र की पेंशन योजना चलाई जा रही है। किसी राज्य में छः सौ रुपये प्रति महीना पेंशन दिए जा रहे हैं, किसी राज्य में तीन सौ रुपये भी पेंशन के दिए जा रहे हैं और किसी राज्य में चार सौ रुपये भी प्रति महीना पेंशन सरकार दे रही है। अब इसी प्रकार से कुछ पेंशन स्कीम ऐसी है जो कि राज्य सरकार भी चला चलाई जा रही है। अब राज्य सरकार में ऐसे हैं जो राज्य के अधीन आने वाले हैं, केवल उनको ही पेंशन दी जाती है। अब यदि हम बात करें उत्तराखंड राज्य के बारे में, उत्तराखंड राज्य में और हरियाणा राज्य में और जैसे कि आपका राजस्थान है, तो जैसे हमने आपको कहा, जैसे हम उत्तराखंड के बारे में बात कर लेते हैं, उत्तराखंड राज्य में स्टेट गवर्नमेंट प्लस केंद्र यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों को मिलाकर दोनों का अंशदान जो पेंशन का होता है लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर किया जाता है। और उत्तराखंड राज्य में एक हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति महीना ये पेंशन राशि दी जा रही है, जिसमें बारह सौ रुपये तो होते हैं राज्य सरकार की तरफ से और तीन सौ रुपये हो जाते हैं केंद्र सरकार की तरफ से। टोटल पंद्रह सौ पंद्रह सौ रुपये ये सीधे लाभार्थियों के बैंक खाते में सरकार ट्रांसफर करती है। इसी प्रकार से जो राजस्थान राज्य हैं, राजस्थान राज्य में भी state government plus central government दोनों को मिलाकर लाभार्थियों के बैंक खाते में पेंशन का पैसा ट्रांसफर किया जाता है। अब राजस्थान राज्य में कुछ पेंशन स्कीम ऐसी ही है जिसमें केवल राजस्थान राज्य भी लाभार्थियों को पेंशन देता है और कुछ पेंशन स्कीम ऐसी है कि दोनों को मिलाकर यानी कि स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों को मिलाकर पेंशन राशि लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर की जा रही है। तो जैसे दिल्ली राज्य में दिए जा रहे हैं दो हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति महीना, हरियाणा में दी जाते हैं तीन हज़ार रुपये पेंशन प्रति महीना दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठावस्था, तलाकशुदा लाभार्थियों को। और यदि हम यूपी के बारे में बात करें उत्तर प्रदेश राज्य में, तो उत्तर प्रदेश राज्य में तीन हज़ार रुपये पेंशन के सरकार दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा लाभार्थियों के बैंक खाते में तिमाही पेंशन ट्रांसफर करती है। अब तक वर्ष की पहली तिमाही किस्त लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर की गई है, जो कि अप्रैल, मई और जून महीने की है। इसी प्रकार से जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में छः सौ रुपये पेंशन के दिए जा रहे हैं और जो अन्य राज्य हैं जैसे कि बिहार, चार सौ रुपये सरकार प्रति महीना दे रही है। तो चलिए अब यहाँ पर हम नियमों के बारे में जान लेते हैं। बहुत से ऐसे पेंशन धारक भी हैं जिनको एक भी पेंशन राशि प्रति महीना वाली या तिमाही पेंशन नहीं मिल पाई है, तो वे पेंशन धारक कैसे नियमों का पालन करके अपनी पेंशन प्राप्त कर सकते हैं, उसके बारे में आपको जानकारी दे देते हैं। तो देखिए यहाँ पर बात करते हैं पेंशन के नियमों के बारे में। उससे पहले समझिए, सभी पेंशन लाभार्थी इन पांच नियम का पालन करें, तभी आपके बैंक खाते में आपकी पेंशन हस्तांतरण किया जाएगा। यदि किसी पेंशन धारक की ruki hui pension राशि है या सभी कार्य पूरे होने के बाद भी जो सरकार है वह पेंशन आपके बैंक खाते में हस्तांतरण कर दी जाएगी। पेंशन से जुड़े हुए यह सभी कार्य होने के बाद आपको भविष्य में समय से पेंशन का लाभ मिलता रहेगा और भविष्य में किसी भी परेशानी का आपको सामना नहीं करना होगा। और यदि आपकी पेंशन धारक हैं फिर भी इन पांच नियम का पालन नहीं करते, आपको पेंशन नहीं दी जाएगी। आने वाले समय में जो आपकी पेंशन है वह बंद भी हो सकती है। तो आप इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इसमें पेंशन से संबंधित नियम के बारे में बात हो रही है। यह है पेंशन के पांच नियम। अब जो पहला नियम है इसमें लिखा है आधार कार्ड की त्रुटि सही कराएं। देखिए, बहुत से ऐसे पेंशन धारक हैं दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा, जिनका आधार कार्ड 10 वर्ष से अधिक समय हो चुका है, लेकिन उन्होंने अपने आधार कार्ड को अपडेट ही नहीं कराया है, यानी कि 10 वर्ष पुराना आधार कार्ड है। तो जिस भी किसी ऐसे पेंशन धारक का आधार कार्ड है, सबसे पहले उन पेंशन धारक को अपना आधार कार्ड अपडेट कराना है। आधार कार्ड अपडेट कराने की आवश्यकता है। कैसे अपडेट करा सकते हैं? देखिए, ये कार्य आप सरकारी जगह पर होगा।
किसी में स्कूल में या फिर किसी बैंक में ये कार्य आप करा सकते हैं। वहाँ पर एक कैंप लगाया जाता है आधार कार्ड की, यानी कि जो आधार कार्ड है जो इसको सी एस सी वाले हैं ये लगाते हैं, तो वहाँ पर जाकर आप अपने आधार कार्ड को अपडेट करा सकते हैं। अपडेट क्या कराना है, जो आपका फ़ोटो है वह अपडेट आपको कराना है। यदि जन्मतिथि में गलतियां हो रही तो जन्मतिथि को आप ठीक कराइए, और यदि आपके एड्रेस में कुछ गलतियां हो रही है, मात्राओं की या एड्रेस गलत है, तो उस गलतियों को ठीक कराइए। आपका आधार कार्ड ठीक होना चाहिए, और यदि मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो मोबाइल नंबर को लिंक ज़रूर करा लें। ये कार्य सबसे पहले आपको कराना है। तो इतना आपने समझ लिया है। बात करते हैं अब दूसरे कार्य के बारे में। ये हम आपको बताएंगे कि सबसे पहले आपको आधार कार्ड ठीक कराने को क्यों बोला जा रहा है। बात करते हैं दूसरे कार्य के बारे में। अब देखिए, जो दूसरा कार्य है ये pension का ई के वाई सी है। अब सरकार की तरफ से pension का ई के वाई सी कराना अनिवार्य कर दिया गया है सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठावस्था, तलाकशुदा pension धारकों के लिए। उत्तर प्रदेश राज्य में लाखों ऐसे pension धारक हैं जिन्होंने अपनी pension का ई के वाई सी नहीं कराया, उनको अप्रैल, मई, जून महीने की pension नहीं दी गई है। तो आपको अपनी pension का ई के वाई सी कराना है, pension का आपको सत्यापन कराना है। सत्यापन कराना इसलिए आवश्यकता है ताकि जो समाज कल्याण विभाग के अधिकारी हैं उनको मालूम हो सके कि कौन से ऐसे pension धारक हैं जिनकी यहाँ पर मृत्यु हो चुकी है और यहाँ पर कौन पात्र हैं, कौन अपात्र हैं। तो सरकार ये जांच करती है, इसीलिए आपकी pension का ई के वाई सी कराया जा रहा है। तो आपको भी कराना है यदि आप भविष्य में pension लेना चाहते हैं। कैसे करा सकते हैं? आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए, आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और नज़दीकी सी एस सी जन सुविधा केंद्र पर जाकर ये कार्य आप करा सकते हैं। बात करते हैं तीसरे कार्य के बारे में। अब जो आपका तीसरा कार्य है वह आपके बैंक खाते से, आधार कार्ड से जुड़ा हुआ है, यानी कि जो आपको तीसरा कार्य करना है, बैंक खाते से आपको अपना आधार कार्ड लिंक कराना है, एनपीसीआई मैपिंग भी कराना है और डीबीटी इनेबल भी कराना है। जब भी आप सरकारी स्कीम का, योजनाओं का लाभ उठा सकते हैं। सभी योजनाओं का पैसा तभी आपको मिल पाएगा जिस भी आप योजना का लाभ लेना चाहते हैं, अन्यथा किसी भी योजना का आप लाभ नहीं ले सकते। बैंक खाते में आपको pension का पैसा ट्रांसफर नहीं किया जाएगा। तो कैसे करा सकते हैं? अब देखिए, जो आपका बैंक खाता है, चाहे आपका एसबीआई में हो, पंजाब नेशनल बैंक में हो, अपने बैंक में जाइए, अपने आधार कार्ड ओरिजिनल लेकर और फोटोस्टेट लेकर।
ये लेकर आपको जाना है। प्लस जो बैंक खाते में और आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लगा हुआ है वह भी आपके पास होना चाहिए। यदि बैंक खाते से मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो मोबाइल नंबर को लिंक करा लीजिएगा। अब क्या कार्य करना है, सबसे पहले आपको अपने बैंक में जाना है, अपने आधार कार्ड को लेकर उनको बोलना है कि हमें अपने बैंक खाते से आधार कार्ड को लिंक कराना है, एनपीसीआई को मैपिंग कराना है और डीबीटी को इनेबल कराना है। वहां से आपको एक फॉर्म दिया जाएगा जिसमें लिखा होगा एनपीसीआई, वह फॉर्म भरकर आपको जमा कर देना है। अधिकारी द्वारा वह फॉर्म आपको दिया जाएगा जिसमें आपके बैंक की डिटेल होगी, आपके आधार कार्ड की डिटेल होगी और आधार कार्ड की फोटो स्टेट अटैच करके भरकर साइन कर सकते हैं तो साइन कीजिए, अंगूठा लगा सकते हैं तो अंगूठा लगाइए और भरकर अधिकारियों को जमा कर दीजिए। 48 घंटों के अंदर आपका एनपीसीआई मैपिंग हो जाएगा, बैंक खाते से आधार कार्ड लिंक हो जाएगा और डीबीटी भी आप इसी प्रकार से इनेबल अपना करा सकते हैं। तो इस प्रकार से ये आप तीसरा कार्य भी पूरा करा लीजिएगा। बात करते हैं अब चौथे कार्य के बारे में। अब देखिए, बहुत से तो ऐसे भी पेंशन धारक हैं जिनका बैंक खाता पैन कार्ड से लिंक ही नहीं है, तो ये कार्य आपको कराना है। केवल उन पेंशन धारक को कराना है जिनका बैंक खाता पैन कार्ड से लिंक नहीं है। अपना बैंक खाता पैन कार्ड से लिंक कराइए। यदि आपका पैन कार्ड नहीं बना हुआ है तो पैन कार्ड बनवा लीजिए। एक हफ्ते के अंदर आपका पैन, जो आपका पैन कार्ड है, आपके डाक द्वारा आपके घर ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो आपको सीएससी सेंटर पर जाना है, जिसके पास पैन कार्ड नहीं है वहाँ से आप पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर लीजिए और इसके बाद अपने बैंक खाते से पैन कार्ड को लिंक कराइए। और यदि पहले से आपके पास पैन कार्ड है तो आप बैंक में जाकर बैंक खाते से पैन कार्ड को लिंक करा सकते हैं, कराना अनिवार्य है। अब बात करते हैं पांचवें कार्य के बारे में, पेंशन एप्लीकेशन फॉर्म करेक्शन। अब बहुत से ऐसे पेंशन धारक है जिसका आधार कार्ड भी सही है, यानी कि पेंशन का ई के वाई सी पूरा हो रहा है, बैंक के के वाई सी भी पूरा है, N P C I mapping भी है, डी बी टी इनेबल भी है, फिर भी बैंक खाते में पेंशन नहीं पहुंच रही है। तो कहीं ना कहीं तो गलतियां हैं जिस वजह से पेंशन नहीं आ रही है। अब देखिए, ऐसा भी हो सकता है कि कहीं ना कहीं आपके एप्लीकेशन फॉर्म में गलतियां हो रही हो, हो सकता है बैंक की डिटेल में हो, या जो आपने फॉर्म भरा है उसमें मात्राओं में, स्पेलिंग्स में, या जो सीएससी सेंटर वाले हैं भरते समय उनसे कुछ मात्राओं में या स्पेलिंग्स में गलतियां हो रही हो, तो इस वजह से भी आपकी पेंशन को रोक लिया जाता है। अब जो पेंशन, जैसे आप तो सीएससी सेंटर पर जाकर अप्लाई कर लेते हैं, उसके बाद जो अधिकारी होते हैं वह जांच पड़ताल करते हैं सभी डॉक्यूमेंट को, आपको चेक किया जाता है आपके डॉक्यूमेंट को। यदि उनको लगता है कि यहाँ पर किसी न किसी प्रकार की गलतियाँ हैं तो वह उनका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाता है या पेंडिंग में आपको नज़र आता है। तो ये भी बहुत बड़े कारण हैं जिस वजह से पेंशन नहीं मिल पाती। देखिए, यदि आप इन पांच कार्यों का पालन कर लेते हैं, पांच कार्य कर लेते हैं, तो आपको भविष्य में किसी प्रकार की परेशानी का सामना नहीं करना होगा और समय-समय से बैंक खाते में आपकी पेंशन आपको मिलती रहेगी, बैंक खाते में सरकार की तरफ से हस्तांतरण होती रहेगी। और यदि आप सरकार के बनाए गए इन पांच नियम का पालन नहीं करते हैं तो भविष्य में आपकी पेंशन कभी भी बंद हो सकती है, फिर आप कभी भी अपनी पेंशन का लाभ नहीं ले पाएंगे। तो पेंशन का ई के वाई सी जो कार्य है वह चल रहा है, आप ये कार्य अपना करा सकते हैं। जिन्होंने पहले ही पेंशन का ई के वाई सी कराया हुआ है उन्हें दोबारा कराने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। अब देखिए, जैसे हमने आपको कहा था कि हम आपको बाद में बताएंगे कि आपका आधार कार्ड क्यों अपडेट होना ज़रूरी है। देखिए, यदि आप अपना पहले आधार कार्ड अपडेट नहीं कराएंगे, पेंशन का केवाईसी कराएंगे, तो आपके आधार कार्ड से ही पेंशन का केवाईसी होगा। जो आपकी गलत इन्फॉर्मेशन है वह आपके पेंशन में अपडेट हो जाएगी। तो ये कार्य आपको नहीं करना, पहले अपने आधार कार्ड को अपडेट कराइए, उसके बाद ये सभी कार्य आपको पूरे करने हैं, तभी आपकी पेंशन आपके बैंक खाते में आना शुरू हो जाएगी यदि बंद हो रही है। ये कार्य आपको कराना अनिवार्य है सभी पेंशन धारकों को। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।